स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। देखिए आज के इस वीडियो में देखेंगे Class 6 का गणित यानी जो आपका मैथ का जो है मोस्ट भी आई ऑब्जेक्टिव प्रश्न को, इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। देखिए जो आपका गणित का जो आपका एग्जाम है 6 जून को लिया जाएगा। आपका गणित का Exam Class 6 का 6 जून को लिया जाएगा, जो कि आज के इस वीडियो में यूनिट 1 को देखने वाले हैं। और यूनिट 1 में जो आपका प्रश्न रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न रहेगा, जिसमें आपको टोटल मार्क्स 40 रहेगा और आपका एग्जाम जो है 8 बजे से लेकर 9:30 तक आपका एग्जाम जो है जो है चलेगा। Class 6 का मैथ का एग्जाम जो है यूनिट 1 का 8 बजे से लेकर 9:30 तक आपका एग्जाम चलेगा। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो का हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा। तो सबसे पहला प्रश्न आपका जो पूछता है कि देखिए इनमें कौन पूर्णांक है। देखिए यहाँ इनमें होगा, यहाँ कट गया थोड़ा, इनमें कौन जो है पूर्णांक है। तो देखिए ए ऑप्शन जो आपका है माइनस अठारह, बी है जीरो, सी है सात और डी है सभी। देखिए जो आपका पूर्णांक क्या होता है, देखिए आपका माइनस अठारह भी हो सकता है पूर्णांक, पूर्णांक आपका जीरो भी हो सकता है और जो है सात भी हो सकता है। यानी जो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका जो ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा। यानी जो है इनमें सभी जो है पूर्णांक है। तो इसको नोट करिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न। तो आपका नेक्स्ट प्रश्न में पूछता है कि दिए गए दिए संख्या रेखा के आधार पर कौन सा कथन सही है। ये आपको एक संख्या रेखा दिया गया है, इस पे आपको बताना कौन सा कथन जो है सही है। तो देखिए ये आपको यहाँ से आपको जो माइनस में चला जाता है, यहाँ से आपको प्लस में चला जाता है। जीरो के लेफ्ट साइड आपका जो माइनस है और जीरो के दाएं साइड यानी राइट साइड में आपको जो है प्लस में जाता है। तो ए ऑप्शन क्या बोलता है कि एन सी से जो है बड़ा है, तो एन जो है सी से बड़ा है और बी सी एन से बड़ा है, सी जो है एन से बड़ा है, सी और सी बोलता है कि जीरो से सी बड़ा है, डी जीरो से एन बड़ा है। तो मतलब आपको देख यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ माइनस, ठीक है, माइनस में जो भी जीरो से जो है सटा हुआ रहता है वो ना, तो वो बड़ा होता है और उसका बाद वाला जो बहुत छोटा होता है, यानी जो है एन आपका बड़ा हो जाएगा और सी आपका छोटा होता है, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सी से एन जो है बड़ा है। तो इसको नोट करके आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर। उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि 75 किलोमीटर में से तिरसठ पूर्णांक पाँच बटे ग्यारह किलोमीटर की दूरी तय कर ली गई है, बताइए और कितना दूरी तय करना शेष है। मतलब 75 किलोमीटर में से आपको जो है तिरसठ पूर्णांक पाँच बटे ग्यारह दूरी जो है तय कर लिया और शेष यानी बाकी पूछा तो क्या हो जाएगा, यहाँ माइनस लिखेगा और आप इसको बनाते तो आंसर निकल आएगा। तो पहले हम लोग इसको बनाकर देखते हैं। तो सबसे पहले आपको पचहत्तर लिखना, पचहत्तर माइनस क्या लिखना, तिरसठ पूर्णांक जो है पाँच बटे ग्यारह यानी तिरसठ पूर्णांक पाँच बटे ग्यारह लिखना है, तिरसठ पूर्णांक पाँच बटे ग्यारह लिखना है और आपको यहाँ पर पचहत्तर को पचहत्तर लिखना है, माइनस देना है, ग्यारह को तिरसठ से गुना करना है पहले तो कितना आएगा, तो आपका आएगा सिक्स नाइन थ्री आएगा यानी छः सौ तिरानवे और फिर आपको जो है पाँच प्लस करना है बटा में ग्यारह लिखना है। तो पचहत्तर का पचहत्तर लिख दीजिए, माइनस लिख दीजिए और इसको जोड़ेंगे तो आपको आ जाएगा छः सौ अंठानवे आ जाएगा और बटा में आपका जो ग्यारह आ जाएगा, छः सौ अंठानवे बटा में आपको जो ग्यारह आ जाएगा। और इसको अब सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा, देखिए पचहत्तर माइनस छः सौ अंठानवे बटा में ग्यारह और आपका जो एलसीएम ग्यारह, तो यहाँ एलसीएम ग्यारह हो जाएगा और इसका नीचे एक था तो एक को ग्यारह से गुना करेंगे तो ग्यारह बार में एक आता है, तो पचहत्तर को ग्यारह से गुना करना आपको तो कितना आ जाएगा, पचहत्तर को ग्यारह से गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा आठ सौ पच्चीस आ जाएगा। आठ सौ पच्चीस माइनस हो जाएगा ग्यारह के ग्यारह में एक बार में आता है तो इस यहाँ सेम लिखा जाए छः सौ अंठानवे यहाँ सेम लिखा जाएगा। और इसको अगर आप माइनस करते हैं आठ सौ पच्चीस में छः सौ अंठानवे को तो आपका आएगा वन टू सेवन यानी एक सौ सत्ताईस आएगा, बटा में आपको ग्यारह लिखना है। और इसका अगर आप पूर्णांक तोड़ते हैं तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, कल कर आएगा ग्यारह पूर्णांक छः बटा ग्यारह यानी डी डी ऑप्शन आपका जो है सही हो जाएगा। इसको नोट करिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न में पूछता है आपका जो ग्यारह दशमलव जीरो जीरो सात प्लस सत्रह दशमलव तीन प्लस बयालीस दशमलव जीरो पाँच का मान क्या होगा। मतलब इसको तीनों को अगर आप प्लस करते हैं तो आपका मान क्या होगा, तो हम लोग इसको प्लस कर कर देखते हैं। सबसे पहले क्या था तो ग्यारह पूर्णांक जीरो जीरो सात था, इसको लिखना है। उसके बाद सत्रह लिखना है, सत्रह पूर्णांक तीन लिखना। देखिए तीन आपको अंतिम में नहीं लिखना है, अंतिम में नहीं, सीधा आपको शुरू में लिखना है, क्योंकि पूर्णांक के बाद आपको शुरू से लिखा जाता है, अंतिम से नहीं। उसके बाद बयालीस, बयालीस पूर्णांक जीरो पाँच लिखना है और आपको इस तीनों को प्लस करना है। तो देखिए सात का सात हो जाएगा और यहाँ पाँच है तो पाँच हो जाएगा, यहाँ तीन है तो तीन हो जाएगा, पूर्णांक दो सात और एक गुना करें तो जीरो यानी दस, यानी आपको जो जीरो हाथ में एक आ जाएगा और चार एक पाँच दो सात और एक हाथ में था तो आठ, यानी जो आपका अस्सी पूर्णांक तीन पाँच सात आपका जो आंसर हो जाएगा, यानी आपका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, अस्सी पूर्णांक तीन पाँच सात हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर कि देखिए पूछता है कि यदि आपका जो एक्स बराबर चार वाई बराबर दो हो तो three x minus three y का जो आपका जो मान क्या होगा। देखिए आपको यहाँ एक्स का वैल्यू चार है, वाई का वैल्यू दो है, आपको बैठाना है, समीकरण दिया गया है और आपका आंसर क्या होगा। तो देखिए सिक्स एक्स था, एक्स में आपको है चार दिया तो चार को गुना करिएगा माइनस तीन लिखिएगा, वाई में आपका जो दो है दो से गुना करिएगा तो आपको छः चुक्के चौबीस आएगा, माइनस आपका तीन दूनी छः, चौबीस में से छः जाएगा तो क्या होगा अट्ठारह आएगा, यानी ए ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। इसको नोट करिए, जितना भी बना रहे उसको भी आप नोट करिए क्योंकि आपका यहाँ से प्रैक्टिस भी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला नेक्स्ट प्रश्न आपका पूछता है कि समीकरण बारह माइनस वाई का हल होगा। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन में आपको घबराना नहीं है, आपको सीधा लिखना क्या तो बारह लिखना है और देखिए पहले लिख दे बारह माइनस वाई बराबर पाँच, ये आपको समीकरण दिया है। माइनस वाई को इधर ही रहने दीजिए, पाँच लिखिए, माइनस को बारह यानी जो आपका यहाँ प्लस में था तो इधर जाकर माइनस में हो जाएगा। तो आपको क्या करना है तो माइनस वाई को लिखना सीधा और पाँच में से बारह जाएगा तो आपका जो हो जाएगा माइनस सात हो जाएगा, ठीक है। तो सात माइनस माइनस कट गया तो y बराबर आपका क्या हो जाएगा, y बराबर सात हो जाएगा, यानी आपका सी ऑप्शन जो आपका सही होता है, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा सात। तो इसको नोट करिए, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। इनमें से कौन युग्म रेखा का उदाहरण है? युग्म रेखा का उदाहरण है, ये क्वेश्चन में मिसप्रिंट है या इसमें इसमें पूछना चाहिए इनमें से कौन युग्म रेखा का उदाहरण नहीं है। देखिए युग्म रेखा का उदाहरण समांतर रेखा, प्रतिच्छेदी रेखा, लंब रेखा, ये तीनों उदाहरण है, नहीं है बोलता तो वक्र रेखा होता है, यानी डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि दिए गए सम षटभुज में रेखा का कौन सा युग्म समांतर है। तो देखिए के एल और एम एन, के एल के एल कहाँ, के एल इधर है, एम एन एम एन इधर है, इधर देखिए इधर बढ़ेगा तो यह प्रतिच्छेद हो जाएगा, यानी ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं N O L M, N O A, देखिए N O L M L M, N O बोला और एल एम बोला, एल एम इधर है, एल एम, इसको अगर बढ़ाएंगे तो ये कट जाएगा, यानी ये भी आपको गलत हो जाएगा। ओ पी और एल एम, ओ पी हो गया इधर, एल एम हो गया इधर, ये दोनों को कितना भी आप बढ़ाएंगे तो ये नहीं कटेगा, यानी समांतर रेखा का सही उदाहरण हो गया सी, ओ पी और एल एम। तो इसको नोट करिए, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका एक समकोण बराबर, मतलब एक समकोण आपका कितना डिग्री का होता है। तो देखिए आपका समकोण त्रिभुज जो आपका ऐसा रहेगा, ऐसा समकोण आपका त्रिभुज जो है ऐसा रहेगा जो कि आपका नब्बे डिग्री का बराबर होता है। तो सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। और नेक्स्ट आपका जो अंतिम प्रश्न था कि दिए गए आकृति में किस प्रकार का त्रिभुज है। एक आकृति दिया गया है यहाँ पर सीधा ऐसे जो हमें अब मैंने बताया ऐसे एक आकृति है जो कि किस प्रकार का त्रिभुज है, तो आपका जो ये समकोण हो जाएगा। मैंने अभी बताया कि समकोण त्रिभुज था तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, समकोण त्रिभुज, यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। इसी के साथ आपका जो यूनिट वन कंप्लीट हुआ। अगर आप यूनिट टू को देखना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि यूनिट टू का भी मैं वीडियो अपलोड करने वाला हूं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।